ज्ञानी लोगों के मुंह से आपने एक ज़बरदस्त बात ज़रूर सुनी होगी, जब दुनिया में पाप हद से ज़्यादा बढ़ जाता है तो बुराई को रोकने के लिए स्वयं भगवान धरती पे किसी अवतार में प्रकट हो जाते हैं। बस ठीक उसी तरह कुछ ओटीटी प्लेटफॉर्म सिनेमा की दुनिया में भगवान बनकर पैदा हुए हैं, जो bollywood रूपी राक्षस का वध करके हमेशा हमेशा के लिए अत्याचारों से छुटकारा दिला सकते हैं। शर्म की बात तो यह है, एक तरफ जहाँ Baaghi three, Judwaa two, student of the year को हजारों में थिएटर स्क्रीन मिठाई के डब्बे में रखकर बांट दी जाती हैं, तो दूसरी तरफ मेहनत, कॉन्टेंट और टैलेंट वाली फिल्मों को पूरे देश में एक स्क्रीन तक नसीब नहीं होती। लेकिन अब बस, राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वो बनेगा जो हकदार होगा। हमारे सो कॉल्ड स्टार किड्स की राजगद्दी को चैलेंज करने एक जबरदस्त फिल्म मार्केट में आई है, जो ना सिर्फ bollywood बल्कि पूरी इंसानियत को आईना दिखाने का काम करती है और छोटी सोच वाले लोगों के गाल पर कसकर तमाचा मार देती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Diksha, welcome to filmi review of Bhonsle. सबसे पहले सबसे ज़रूरी बात, फिल्म को आप SonyLIV पे देख सकते हो। टोटल दो घंटे के सफर के बाद आप कुछ सीखे ना सीखे, लेकिन असली टैलेंट की कदर करना जरूर सीख जाएंगे। फिल्म की कहानी मुंबई के एक छोटे से चौल से शुरू होती है, जहां पे शहर में बड़े सपने लेकर आए हुए लोग जैसे तैसे अपना पेट पालने की कोशिश कर रहे हैं। कोई टैक्सी चलाता है तो कोई लेबरगिरी का काम करता है। इनमें सबसे खास है Bhonsle नाम के हवलदार, जिन्होंने महाराष्ट्र पुलिस की सेवा में अपनी पूरी जवानी कुर्बान कर दी और अब रिटायर होने के बाद भी बड़े अफसरों से दोबारा नौकरी पर रखने की सिफारिश कर बैठे हैं। प्यार से लोग इनको काका पुकारते हैं और बच्चे से लेकर नौजवान हर किसी के दिल में इनके लिए इज्जत कूट कूट कर भरी हुई है। लेकिन नौकरी खत्म होने के बाद इनकी जिंदगी सिर्फ एक छोटे काले अंधेरे कमरे में सिमट गई है, जिसमें सुख दुख बांटने वाला कोई साथी मौजूद नहीं है। दूसरा कैरेक्टर है विलास नाम के एक टैक्सी ड्राइवर का, जो आगे चलकर राजनीति का बड़ा चेहरा बनने के सपने देखते हैं और महाराष्ट्र में आए दूसरे स्टेट से लोगों को खरी खोटी सुनाकर लोकल लोगों का दिल जीतने की कोशिश करते रहते हैं। कहानी में ट्विस्ट आता है जब Bhonsle काका के बगल वाले कमरे में एक छोटे शहर से आई हुई नर्स अपने भाई के साथ शिफ्ट हो जाती है। ये अनजाने ही शहर में चलने वाली नफरत की राजनीति का शिकार बन जाती हैं, जिसका अंजाम खून के लाल रंग से लिखा जाता है। क्या वाकई दुनिया में इंसान की जान से ज्यादा उसके नाम के पीछे लगे सरनेम की कीमत होती है? किसी शहर में रहने के लिए क्या वहीं पैदा होना जरूरी है? और इस नफरत वाली राजनीति के पीछे आखिर कौन सा मकसद छुपा हुआ है? क्या Bhonsle साहब को रिटायर होने के बाद दोबारा पुलिस की वर्दी पहनकर महाराष्ट्र की सेवा करने का एक और मौका मिलेगा, या फिर अकेलेपन के साये में इनका जोश और हिम्मत दोनों धीरे धीरे लड़ाई हार जाएंगे? इन सभी सवालों के जवाब देने का काम करती है फिल्म Bhonsle. देखो, पहली बात तो ये कि Bhonsle कोई मामूली फिल्म नहीं है, ये एक अलग टाइप का सिनेमा है जिसको महसूस करने के लिए तसल्ली और सिनेमा से कट्टर मोहब्बत की जरूरत पड़ती है। हर चीज को सिर्फ बोलकर स्क्रीन पे फेंका नहीं जाता, बल्कि छोटी से छोटी डिटेल आपके सामने बारीकी से बुनकर तैयार की जाती है, जिसमें अच्छा खासा वक्त खर्च हो जाता है। तो अगर आप तेज भागने वाले रंगीन सिनेमा के फैन हैं तो ये फिल्म और मेरा रिव्यू दोनों आपके किसी काम के नहीं है। जिस तरीके से किसी दूसरे शहर में पेट पालने के लिए मेहनत करने वाले माइग्रेंट वर्कर्स की हकीकत को पर्दे पर उतारा गया है, वो आपको धरती पर मौजूद नर्क के दर्शन कराता है, जिसमें इंसान इंसान नहीं बल्कि कीड़े मकोड़े की तरह किसी न किसी बहाने बुरी तरीके से कुचल दिया जाता है। हम सब इसका जीता जागता उदाहरण फिल्म इंडस्ट्री में भी महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे आउटसाइडर्स का टैग लगाकर मेहनत करने वाले टैलेंटेड लोगों को मक्खी समझकर अच्छी फिल्मों से दूर उड़ा दिया जाता है। बाद में वही फिल्म अपने खुद के बच्चे या फिर रिश्तेदारों में बांट दी जाती है, जिनका एक्टिंग से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है।
लेकिन बच्चे की जिद है तो घर वाले लॉलीपॉप जरूर दिलाएंगे, थोड़ी शर्म करिए। फिल्म की खासियत छुपी हुई है इसके लीड कैरेक्टर और गणपति भगवान के बीच स्पेशल कनेक्शन में। जिस तरीके से भगवान किसी भी चीज़ में फ़र्क नहीं करते, उसी तरह आप मराठी हो या बिहारी, Bhonsle काका आपको बराबर प्यार देंगे। लेकिन जब इन दोनों की आंखों के सामने अन्याय अपनी सारी सीमाएं लांघ जाता है तो पाप को मिटाने के लिए ये युद्ध के मैदान में उतरते हैं और लड़ाई लड़ने के बाद अपनी पुरानी दुनिया में विसर्जित हो जाते हैं। तारीफ करनी होगी फिल्म के मेकर्स की, जिन्होंने बिना किसी फिल्टर के बड़े शहरों में चलने वाली राजनीति की छोटी दुकानों के शटर खोल दिए हैं, जिसमें छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्गों के दिमाग को नफरत और भेदभाव के रंगों में पोत दिया जाता है। फिल्म का जादू धीरे धीरे आपके सर पे चढ़ता है और एंड में जाकर एक सीधी सादी फिल्म सस्पेंस थ्रिलर बनकर प्रकट होती है, जिसमें दिल दहलाने वाले कुछ डिस्टर्बिंग सीन्स देखने को मिलते हैं जो आपको अंदर से खरोच सकते हैं। हाँ, लेकिन फिल्म की रफ्तार काफ़ी धीमी है, शायद सौ में से नब्बे लोग इसको पूरा देखने में चूक जाएंगे, लेकिन यकीन मानिए जो बाकी बचे हुए दस हैं, असली खजाना सिर्फ उनकी आंखों को नसीब होने वाला है। बात करूं एक्टिंग की तो मनोज सर जैसा कोई दूसरा एक्टर शायद ही हमारी इंडस्ट्री में मौजूद है, जो कभी फुर्तीले नौजवान तो कभी उम्रदराज खड़ूस बनकर अपनी एक्टिंग का लोहा मनवा सकते हैं। इस फिल्म में भी वो Bhonsle की पहचान को पूरी तरह ओढ़ चुके हैं। पूरे दो घंटे में उनके बात करने के ढंग से लेकर चाय बनाने का तरीका या फिर एंड में एक ज़बरदस्त युद्ध, हर चीज़ सांड की आंख के बीचों बीच जाकर लगती है। Santosh Juvekar जो एक अच्छे खासे मराठी फिल्मों के एक्टर हैं, उन्होंने नेगेटिव कैरेक्टर को कुछ इस तरीके की चतुराई से प्रेजेंट किया है कि आप ना चाहते हुए भी फिल्म में उनकी तरफ देखने से खुद को नहीं रोक पाओगे। अभिषेक बनर्जी का रोल काफ़ी छोटा है, लेकिन उनके टैलेंट की चमक कुछ मिनटों में ही आपकी आंखों को अपने वश में कर सकती है। इप्शिता चक्रवर्ती की बेदाग एक्टिंग ने फिल्म को फिक्शन की दुनिया से बाहर रियलिटी में खींच लिया है। लेकिन छोटा पैकेट बड़ा धमाका किया है विराट वैभव ने, जिनकी जबरदस्त परफॉर्मेंस के लिए दिन रात ताली बजाने का मन करता है। चलो शुक्र है हमारे सिनेमा का भविष्य मजबूत हाथों में जाने वाला है। तो यार कम शब्दों में बोलूँ तो Bhonsle एक उलझी हुई कठिन पहेली की तरह है, जिसको सुलझाने में थोड़ा वक्त तो खर्च होता है, लेकिन एंड में जब पहेली सुलझ जाती है तो जवाब ढूंढने का सेटिस्फेक्शन आपके चेहरे को सूरज की तरह चमका देता है। मेरी तरफ से Bhonsle को पाँच में से साढ़े तीन स्टार्स, एक स्टार फिल्म को बिना किसी दिखावे के हकीकत के एकदम नज़दीक रखने के लिए, एक स्टार मनोज सर और बाकी पूरी टीम की मजबूत परफॉर्मेंस के लिए, एक स्टार कैमरा से खेलने के अजीबोगरीब तरीके के लिए और हाफ स्टार बड़ी ही चालाकी से फिल्म के कॉन्सेप्ट को गणपति बप्पा के साथ जोड़ने के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा कहानी की धीमी सुस्त रफ्तार के लिए और हाफ स्टार फिल्म के क्लाइमेक्स को थोड़ा हड़बड़ी में निपटाकर खत्म करने के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.